जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। एक राष्ट्र के तौर पर अगर हम भारत की बात करें तो भारत में कई सारी चीज़ों के लिए आपको आज़ादी मिलती है। अगर हम मिडिल ईस्ट के देशों की बात करें तो आप देखेंगे कि वहाँ पर लोगों को उनके मौलिक अधिकार ही नहीं मिलते हैं। और अफगानिस्तान जैसे देश की बात करें, भले ही लोग कहें कि वो एक धर्म से जुड़ा हुआ देश है इसीलिए वहाँ इतनी परेशानियाँ हैं, तो हमारे देश में जो इतनी कंट्रोवर्सी चल रही है वो भी तो धर्म के कारण ही चल रही है। आप देखिए अभी जो hijab Controversy चल रही है वो आखिर क्यों चल रही है? स्कूल यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म क्यों होती है, ये बार बार बताने की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? और इन सब चीज़ों के बीच में जो जिस तरह से देश भर में अब प्रोटेस्ट शुरू हो गए हैं, तो कहीं ना कहीं बताता है कि जिन लोगों ने भी इस चीज़ की योजना बनाई है वो नहीं चाहते कि ये चीज़ ठंडी हो, और क्योंकि उसको karnatak में इतना बल मिल रहा है इसीलिए पूरे देश में इसको लेकर अब कंट्रोवर्सीज की शुरुआत हो चुकी है। स्कूल, कॉलेज या ऐसे किसी भी संस्थान से निर्देशित ड्रेस कोड सभी के लिए होता है और उसका पालन करना होता ही है। ये नियम कॉलेज प्रशासन का था। ड्रेस कोड दर्जनों जगह लागू है। स्कूल से लेकर सेना तक, कोर्ट से लेकर होटल तक उसे फॉलो करना ही होता है। यही अनुशासन है, यही प्रोटोकॉल होता है। और यही बात मैं फिर से दोहराना भी चाहूँगा, एक बार पड़ताल कर लें। उडुपी के उस कॉलेज में hijab पर पाबंदी नहीं थी। लड़कियां क्लास में भी hijab पहनने की अनुमति मांग रही थी, जिसके लिए मना किया गया। वो महिला कॉलेज है, hijab पहनकर ना आने के आदेश का विरोध छात्राएं कर रही थीं, तो उसका संज्ञान प्रशासन को लेना ही था, कॉलेज को लेना ही था, भगवा शॉल वालों को नहीं। खैर, मामला अब कोर्ट में है। वो जो इसे धार्मिक अस्मिता से जोड़कर देख रहे हैं, कह रहे हैं कि मौलिक अधिकार है, बिल्कुल है, मैं हर तरह के पर्दे का विरोध करता हूं, लेकिन आपको पसंद है तो आप hijab पहनकर सड़क पर घूमें, पूरी दुनिया ना पाएं। लेकिन जहां सभी के लिए एक यूनिफॉर्म सुनिश्चित करी गई है, आपको अलग से वहां पर छूट आकर किस बात की दी जाए? देखें कि ये किस तरह की लड़ाई किताब से शिफ्ट होकर hijab पर आ रही है। लड़ना था पढ़ने के लिए, लेकिन लड़ रहे हैं hijab के लिए। राइट टू किताब अब राइट टू hijab में तब्दील हो चुका है। जिस पर्दे से निकलने में सदियां खप गईं, आज आप उसके समर्थन में सड़क पर घूम रही हैं। जब इस पर्दे का विरोध हुआ था तो ये सड़क तक नसीब ना थी। कितने संघर्षों के बाद ये मौके मिले हैं, लेकिन आपको hijab के लिए लड़ना है। मौलाना खुशी से फूलकर कुप्पा हुआ जा रहा है, बैनर मिलने लगे हैं, भैया पहले hijab फिर किताब। जो काम अब तक पुरुष वर्ग किया करता था और करवाना चाहता था, वो आप सब खुद कर रहे हैं। पितृसत्ता एक बार फिर से कामयाब हो रही है, चाहे hijab ओढ़ें या स्टॉल ओढ़ें। यही चाहिए था पितृसत्ता को कि उनका थोपा हुआ आप स्वीकार करें। रिवाज, धर्म, अस्मिता के नाम पर ही सही, लेकिन स्वीकार करें। विवेकशील महिलाएं समाज के चंगुल से बच निकलती हैं, इसीलिए उसे रिवाज बना दो, थोड़ा सा धर्म मिला दो और बस हो गया काम। आप देखें कि मुस्कान की शिक्षा की बात कोई नहीं कर रहा है यहाँ पर, सुरक्षा की बात कोई नहीं कर रहा है यहाँ पर, बात धर्म की हो रही है, वाहवाही धर्म के लिए हो रही है, किसी महिला की शिक्षा के अधिकार की कोई बात नहीं कर रहा। राइट टू एजुकेशन तो कहीं पीछे छूट गया है, आगे आ गया है अब hijab, और hijab चाहिए भी, किताब की बात बाद में देख लेंगे। तो पहने hijab और पहनकर समूचे भारतवर्ष की सड़क को भर दे। इसके बाद जब वक्त मिलेगा तो सोचिएगा नुकसान किसका कर रहे हैं। पितृसत्ता को यही चाहिए कि आप उनके एक इशारे पर मरने कटने के लिए तैयार हो जाएं। क्रांति के नाम पर फिर से गुलामी तो नहीं कर रहे हैं, ये बात आपको खुद सोचनी होगी।
ये ना कहें कि hijab हटाने की ज़बरदस्ती हुई उसका विरोध कर रहे हैं। हीरो बनने आए लफंगे कुछ निर्धारित नहीं कर सकते और उनके आने से पहले भी hijab की मनाही का विरोध हो रहा था। यूनिफॉर्म पर ऐसी बहस बेकार है। यूनिफॉर्म का मतलब है सबके लिए एक समान होना। कुछ भी सीखने से पहले समानता सीखना अनिवार्य है और अगर आप इक्वालिटी ही नहीं सीख पाएंगे तो आप मुझे ये बताइए कि जब आप कल को मार्केट में जाएंगे, काम करेंगे, परिवार आगे बढ़ाएंगे, तो फिर आप इक्वालिटी को कैसे पहचान पाएंगे? इस एक रूढ़िवादी सोच के कारण आप एक कदम आगे चलकर न जाने कितने कदम पीछे जा रहे हैं। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।